तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर सिक्स Triangles की BPTTheorem का second method. First method मैं आपको करा चुका हूँ। Second method के अंदर क्या है कि हमारे पास वही वाला ट्राइंगल दे रखा है, लेकिन इस वाले ट्राइंगल को हम बिना कंस्ट्रक्शन के प्रूव करके दिखाएँगे इस बार। इसमें क्या दिया है, if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points. मतलब एक ट्राइंगल दे रखा है और इस ट्राइंगल के अंदर मान लीजिए इस वाली साइड के पैरेलल एक लाइन हमें दे रखी है, और मान लीजिए वो जो लाइन है उस लाइन ने इसको दो पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट किया है, और वो दो पॉइंट्स कौन कौन से ले लिए, एक हो गया डी पॉइंट और एक क्या हो गया ई पॉइंट। तो पिछले वाले में जो अब हमने करा था तो उसमें क्या किया था हमने, हमने कंस्ट्रक्शन करके परपेंडिकुलर ड्रॉ करे थे और फिर ये वाली चीज हमने ड्रॉ करी थी। उसके अंदर हमने एरिया के मेथड से सॉल्व किया था, NCERT में आपका यही मेथड दिया है। तो दूसरा मेथड हम क्या लगा सकते हैं, उस चीज को आप ध्यान से देखते रहो। इसके अंदर हमें क्या है, सबसे पहले तो हम वही चीज लिखेंगे जो हमें गिवन है। तो गिवन हमें क्या दिया है, गिवन हमें दिया है एक ट्राइंगल, तो आप लिख सकते हो ए ट्राइंगल जिसका नाम क्या है ए बी सी, इन विच जिसके अंदर डी ई जो है वो किसके पैरेलल दे रखी है, बी सी के, और डी ई इंटरसेक्ट भी करती है किसी को, तो आप लिखोगे D E intersects A B at D. A B को कौन से पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है, डी पर, और ए सी को कहां पर इंटरसेक्ट करती है, ए सी को करती है ये ई पॉइंट पर, ठीक है, ए सी वाली लाइन को ई पॉइंट पर। उसके बाद हमें प्रूव क्या करना है इसके अंदर, प्रूव करने के लिए इसने कहा था कि the other two sides are divided in the same ratio, means ये वाली जो डी ई लाइन है ये पैरेलल तो बी सी के है, लेकिन ये डिवाइड किस किस को कर रही है, ए बी को और ए सी को, तो ये सेम रेशो में डिवाइड करेगी, मतलब A D upon D B हमें लेकर आना है किसके equal, A E upon E C के equal, A E upon E C. तो पिछले वाले में तो हमने कंस्ट्रक्शन करी थी, इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर आपको सिंपल यहां पर दो ट्राइंगल दिख रहे होंगे, एक तो ये बड़ा वाला ट्राइंगल, इसका नाम क्या है ए बी सी, और एक ये छोटा वाला ट्राइंगल, इसका नाम क्या है ए डी ई। तो हम इस बड़े वाले ट्राइंगल को और छोटे वाले ट्राइंगल को, इन दोनों ट्राइंगल्स को हम करेंगे सिमिलर, और सिमिलर करने के बाद फिर हम साइड्स का रेशो लिख सकते हैं। तो इसके अंदर हम क्या क्या करने वाले हैं ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले हम ले रहे हैं दो ट्राइंगल्स, एक ट्राइंगल जिसका नाम क्या है ए बी सी, ये जो बड़ा वाला ट्राइंगल है, और एक ट्राइंगल हम ले रहे हैं जिसका नाम क्या है ए डी ई, ये जो छोटा वाला ट्राइंगल है। इन दोनों ट्राइंगल्स को हम सिमिलर करते हैं। सिमिलर करने के लिए सबसे पहला जो आपको एंगल दिख रहा होगा वो है एंगल ए।
Angle A equal to angle A हम क्या लिख सकते हैं? कॉमन। क्योंकि देखिए ये जो एंगल ए है, ये इस वाले ट्राइंगल में भी आ रहा है ए डी ई जो छोटा वाला ट्राइंगल है, और बड़े वाले ट्राइंगल में भी आ रहा है। बड़े वाले ट्राइंगल का भी तो पार्ट है ये वाला एंगल तो एंगल ए हो गया दोनों के अंदर कॉमन। उसके बाद आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं? कि अगर मान लीजिए दो पैरेलल लाइंस दे रखी है और उन दोनों पैरेलल लाइंस को काटती हुई एक ट्रांसवर्सल है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में कैसे होते हैं? कॉरस्पॉन्डिंग। मतलब ये वाला इस वाली लाइन के ऊपर है और ये वाला इस वाली लाइन के ऊपर है। ये वाला एंगल इस वाली लाइन के ऊपर और ये वाला एंगल जो इस लाइन के ऊपर, और दोनों ही ये राइट हैंड साइड पर आ रहे हैं। तो ऐसा ही कुछ कुछ यहाँ पर बन रहा है, ये डी और बीसी वाली लाइन पैरेलल है, ये इनको काटती हुई लाइन है। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में कैसे होंगे? इक्वल होंगे। जैसे अगर मान लीजिए मैंने ये एंगल वन मान लिया और ये एंगल क्या मान लिया? टू। ठीक है? आप ऐसे भी लिख सकते हो angle A B C equal to angle A D E लेकिन मैंने यहाँ पर डी नाम इसलिए नहीं दिया क्योंकि एंगल ऊपर भी बन रहा है, नीचे भी बन रहा है। तो सीधा सिंपल हम ऐसे ही नामकरण कर देते हैं और यहाँ पर हम लिख लेते हैं एंगल वन किसके इक्वल हो गया? एंगल टू के, क्योंकि ये दोनों कैसे एंगल्स हैं? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। इतनी चीज समझ में आई? अब बात आती है तीसरी चीज हम क्या ढूंढें, तो तीसरी चीज हम लेते हैं एक एंगल ये वाला और एक एंगल ये वाला। देखिए जैसे हमने यहाँ पर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल देखे हैं, ऐसे इधर भी एक ट्रांसवर्सल बन रही है, ये दोनों की दोनों पैरेलल लाइन है। तो अगर दो पैरेलल लाइन ऐसे हैं और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी कॉरस्पॉन्डिंग होंगे। कैसे? कि ये दोनों के दोनों ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में आ रहे हैं, ये भी लाइन के ऊपर, ये भी लाइन के ऊपर, तो ऐसे एंगल्स को भी हम कॉरस्पॉन्डिंग कहते हैं। जैसे ये एंगल मान लिया थ्री और ये एंगल क्या मान लिया फोर, तो आप लिख सकते हो angle three equal to angle four भी इक्वल है। क्यों है इक्वल? ये दोनों है कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। ठीक है, तो जब हमारे पास तीन एंगल इक्वल आ गए तो हम यहां से एक बात लिख सकते हैं कि ये दोनों के दोनों जो Triangles हैं ये आपस में कैसे हैं? सिमिलर हैं। सिमिलर कैसे हैं? जब मैंने आपको सिमिलर Triangles पढ़ाए थे वहां पर मैंने आपको बताया था दो कंडीशंस होती हैं कि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं और कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होता है। वहीं पर आपको मैंने बताया था तीन मेथड्स भी होते हैं कि अगर साइड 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 मींस अगर तीन साइड्स का रेशियो हम इक्वल कर दें तब भी वो कैसे Triangles कहलाते हैं? सिमिलर। अगर तीन एंगल इक्वल कर दें तब भी वो सिमिलर Triangles होते हैं, या फिर दो साइड के बीच का एंगल हो तब भी वो सिमिलर Triangles होते हैं। और इन तीनों का जो प्रूफ है वो हम देखेंगे 6.3 एक्सरसाइज से पहले। तो हम इसके अंदर तीनों चीज प्रूव नहीं करते हैं, ना ही हम ये दोनों चीज प्रूव करते हैं कि जी एंगल्स भी प्रूव करके दिखाओ साइड्स भी। हम कोई सी एक चीज प्रूव कर देते हैं। जैसे यहाँ पर ये तीनों के तीनों एंगल्स इक्वल हो गए, भाई छोटे वाले ट्राइंगल के तीनों एंगल बड़े वाले ट्राइंगल के तीनों एंगल्स के इक्वल कर दिए। तो यहाँ पर हम एंगल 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 प्रॉपर्टी से ये कह सकते हैं कि ये दोनों के दोनों कैसे Triangles हैं? सिमिलर। और जब सिमिलर Triangles हैं तो सिमिलर Triangles के एंगल तो हमने इक्वल कर दिए, साइड्स का रेशियो हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्या चीज लिखोगे अब? यहां पर हम लिख सकते हैं therefore triangle A B C is similar to triangle A D E. ये जो बड़ा वाला ट्राइंगल है ये छोटे वाले ट्राइंगल के सिमिलर है। कौन सी प्रॉपर्टी से? By angle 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 similarity. ठीक है, इतनी चीज समझ में आ गई। अब बात आती है कि ये हमने क्यों किया है। ये इसलिए किया है कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं, उनके एंगल्स तो हमने इक्वल कर दिए जो कि हमें दिख भी रहे थे, तो उनकी साइड्स का रेशो भी इक्वल होता है। जैसे यहाँ पर एक ट्राइंगल तो आपका ये दे रखा है छोटा वाला, जिसका नाम क्या है, ए डी ई, ठीक है, और एक ये बड़ा वाला ट्राइंगल है पूरा का पूरा, ये डी ई भूल जाओ एक मिनट के लिए, बड़े ट्राइंगल का नाम क्या है, ए बी सी। तो हम इनकी साइड्स का रेशो बनाते हैं, तो ए डी वाली जो साइड है ये किसके साथ आएगी अपॉन में, ए बी के साथ। जैसे यहाँ पर आपने बड़ा वाला ट्राइंगल पहले लिया है तो बड़े वाले ट्राइंगल की साइड लिख लेते हैं हम ऊपर, और छोटे वाले ट्राइंगल की साइड लिख लेते हैं नीचे, मींस न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर हम लिखते हैं ए बी ऊपर आ गया और नीचे क्या आ जाएगा उसके, ए डी। तो यहाँ पर आ गया ए डी। उसके बाद इस बड़े वाले ट्राइंगल की ये वाली साइड का नाम क्या है, ए सी। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए सी, और इधर छोटे वाले ट्राइंगल की नाम क्या है, ए ई। यहाँ पर भी दिख रहा होगा आपको ए ई है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए ई। और तीसरी वाली साइड कौन सी है, आप चाहो तो उसे लिखो, वैसे तो हमारा इसी से ही प्रूव हो जाएगा। देखो हमें ए डी और ए ई लेकर आना था, वो दोनों चीज आ तो गई, न्यूमरेटर में नहीं है लेकिन डिनोमिनेटर में, उसको हम अभी ऊपर ले जाएंगे, कैसे ले जाएंगे वो चीज समझते रहना। तीसरी साइड आप चाहो तो लिख भी सकते हो, बड़े वाले ट्राइंगल की कौन सी है, बी सी, और छोटे वाले ट्राइंगल की कौन सी है, डी ई। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बी सी अपॉन डी ई, और इसके आगे क्या लिखोगे, जैसे हम जब कॉन्ग्रुएंसी पढ़ते थे वहां पर हम लिखते थे ना सीपीसीटी, यहाँ पर सीपीएसटी, सीपीएसटी मतलब corresponding parts of similar triangles, या फिर लिख दो corresponding sides of similar triangles. ये दो सिमिलर ट्राइंगल्स की साइड है of similar triangles are in same ratio, ये सेम रेशो में ही होती हैं, या फिर आप लिख सकते हो कि ये सेम प्रोपोर्शन में होती हैं। ठीक है, अब यहां से मुझे क्या क्या चाहिए, मुझे चाहिए बस ये वाले दोनों चीज, ये जो शुरुआत की दोनों चीज हैं इन दोनों से ही मैं प्रूव करके दिखा दूंगा। जैसे हम यहां पर लिख लेते हैं कि now A B upon A D equal to है ए सी अपॉन ए ई। तो देखिए यहां पर ए बी के हम टुकड़े कर लेते हैं। ए बी वाली जो साइड है इसको हम क्या लिख लेते हैं, A D plus D B, और ए सी को हम क्या लिख लेते हैं, ए ई प्लस ई सी। उससे हमारी ये वाली चीज प्रूव हो जाएगी। देखो ए बी को मैंने क्या लिख दिया, ए बी को मैंने लिख दिया A D plus D B, और अपॉन में क्या है इसके ए डी। ऐसी ए सी को क्या लिख लिया, ए ई प्लस ई सी, और अपॉन में क्या है इसके ए ई। तो अब ये ए डी दोनों के ही अपॉन में माना जाता है। भाई अगर मान लीजिए कहीं पर आपके सामने ऐसे लिखा हुआ है कि थ्री अपॉन फोर और प्लस सिक्स अपॉन फोर। तो यहाँ पर ये जो फोर है, इन दोनों को आप एक ही जगह पर मान सकते हो, दोनों फोर को, और यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, थ्री प्लस सिक्स, फिर नाइन अपॉन फोर आ जाता है। तो ये थ्री के नीचे वाला भी फोर है, सिक्स के नीचे वाला भी है। तो यहाँ पर हम क्या काम करते हैं, ये थ्री के भी नीचे फोर है, सिक्स के भी नीचे फोर है, ऐसे यहाँ पर ए डी के अपॉन में भी ए डी और डी बी के अपॉन में भी ए डी। तो A D upon A D और plus D B upon A D, और ऐसे ही ए ई अपॉन ए ई और plus E C upon A E. यहाँ पर ए डी से ए डी कैंसिल हो गया तो वन बचा। ए डी के टेबल में ए डी वन बार आता होगा, जैसे थ्री के टेबल में थ्री वन बार आता है, यहाँ थ्री थ्री अगर होता तो, या टू टू होता, फोर फोर, मतलब जैसे अगर सेम डिजिट होती है तो वो कटकर वन ही आता है। तो ए ई से ए ई कट गया तो भी कितना आया वन। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि वन प्लस डी बी, यहाँ पर आप लिख सकते हो one plus D B upon A D equal to हो गया one plus E C upon A E. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर मान लीजिए ये वाला जो वन है प्लस का, इस प्लस के वन को अगर मैं दूसरी तरफ ले जाऊं तो ये इधर जाकर माइनस का वन हो जाएगा। तो ये वन से वन तो कैंसिल हो जाना है। जैसे अगर ये इधर प्लस का वन है, इसको इधर ले जाएंगे तो कैसा हो जाएगा, माइनस का वन। तो ये वन से तो वन कैंसिल ही हो गया, बचा क्या हमारे पास D B upon A D equal to A E C upon A E. तो हम क्या करते हैं, देखो यहाँ पर हमें ए डी ऊपर चाहिए, डी बी नीचे चाहिए, ए ई ऊपर चाहिए, ई सी नीचे चाहिए, लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रखा है तो हम दोनों का ले लेते हैं रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल लेने से कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं भाई। अगर मान लो कहीं पर थ्री अपॉन फोर और थ्री अपॉन फोर लिख रहा है, और अगर आप इसको उल्टा करके लिख दो तब क्या इक्वल होंगे नहीं है, फोर अपॉन थ्री और फोर अपॉन थ्री, तब भी तो ये इक्वल ही होंगे। तो इसीलिए हम क्या काम करते हैं, D B upon A D equal to E C upon A E को क्या लिख लेते हैं, रेसिप्रोकल करके लिख लेते हैं। तो इसके बाद का जो है वो ध्यान से देख लेना, मैं इधर लिखे देता हूं, स्पेस कम है, यहां पर लिखे देता हूं, वरना नया पेज लेना पड़ेगा। इसका ले रहे हैं हम रेसिप्रोकल, तो यहां पर आप लिख सकते हो बाय टेकिंग रेसिप्रोकल्स, रेसिप्रोकल्स हम लिख सकते हैं कि A D upon D B equal to क्या होगा, A E upon E C, A E upon E C. और यही चीज हमें क्या करनी थी, प्रूव करनी थी। तो लास्ट में लिख देना हैंस प्रूव्ड। ठीक है, ये ध्यान से देख लेना जो चीज मैंने यहां पर बताई है, बस इसको रेसिप्रोकल कर दिया है और कुछ नहीं किया। तो ये हो गया आपका second method. फर्स्ट मेथड मैंने आपको करा दिया था, वो NCERT का मेथड था। एक मेथड हम ये वाला भी कर सकते हैं, और ये प्रॉपर्टी हमने कैसे लगाई है ये चीज मैंने आपको बता दी कि हम एक ही प्रॉपर्टी से हम प्रूव कर देते हैं कि दो Triangles आपस में कैसे हैं सिमिलर। वो कौन सी प्रॉपर्टीज हैं, ये तीन प्रॉपर्टीज हैं, इनके बारे में डिटेल हम आगे भी पढ़ने वाले हैं। अभी ये कर लो, अगर इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना।